सिर्फ एक आसन से कब्ज गायव और तोंद कम तोंद एक वैश्विक समस्या है लिए आप भी इस समस्या से परिशान हैं तो आपके लिए लाएं हैं हम एक चमतकारी कासन शर्तिया तोर पर इसे प्रतिदिन करते रहने से मात्र एक महा में आपकी तोंद कम हो जाएगी लेकिन इसके पहले तीन शर्तों का पालन करना भी जरूरी है पहले शर्त है कि आपको किसी भी प्रकार की कोई गंबीर विमारी नहों दूसरी है कि आप प्रतिदिन सुबह और शाम गर्म जल ही ग्रहन करें तीसरी शर्त की गरिष्ट भोजन न करें और भोजन की मात्रा कम कर तो अब जाने की कौन सा है वह आसन उस आसन का नाम है कुंभासन जिसे इसे एक अन्य प्रकार से भी कर सकते हैं इसे वर्तमान में प्लंक कहते हैं कुंभासन और चतुरंग आसन दंडासन के मिले जुले रूप को प्लंक कहा जाता है प्लंक को हिंदी में कास्ट फलक कहते हैं जबकि कुछ इसे फलकासन कहते हैं। चित्र में दिखाई गई इस अवस्था में कम से कम एक मिनिट तक रुकना चाहिए। लेकिन शुरुआत आपको दस सेकंड रुकने से करनी होगी। फिर अभ्यास करते हुए कुछ दिनों बाद एक मिनिट से दो मिनिट तक इसी अवस्था में रुके रहें। यह आसन देखने में आसान हैं लेकिन करने में कठिन। आप प्लंक योग नहीं कर पाएं तो कुमभासन योग करें। सबसे पहले सवासन में सोते हुए मकरासन में लेट जाएं। अब अपनी कोहनी और हाथ के पंजे को भूमी पर रखें। फिर छाती, पैट, कमर और पुस्ठिका को उपर उठाते हुए पेर के पंजे सीधे कर दें। इस स्थिति में आपके शरीर का बल या वजन पुर्णत हाथ के पंजे, कोहनी और पेर के पंजो पर आ जाएगा। अब गर्दन सहीत रीड की हड़े को सीधा करें। इस स्थिति में रीड सीथी रेखा में होना चाहिए। उक्त आशन करने के बाद कुछ देर तक सवाशन करके खुद को नार्मल कर लें। यह बहुत तेजी से आपके पेट और कमर की चर्वी को हटा कर तोंद को समाप्त करता है। पाचन करिया इससे मजबुत होती है और कब्ज जिसी बीमारियां दूर हो जाती है। इस आशन से बाहें, कंधे, पीट, पुष्टिकाएं, जंधाएं मजबुत होती है। यह आशन पेट, गुदा, सम्बंदी, कई रोग में लाबदायक है। छाती, फैपडे और लीवर को यह आशन मजबुत करता है। मुत्र विकार और केडिनी सम्बंदी रोग में भी यह आशन लाबदायक है।